Hey guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing students. इस इसमें हम अभी देखेंगे अटेंशन और अटेंशन के introduction, definition, classification of attention हम इसमें यहाँ पे देखेंगे। तो जो नए व्यूअर्स हैं वो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन है जो उसको भी प्रेस कर दें, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी तरीके से इसमें नोट्स डाले जाते हैं और उसको हिंदी में एक्सप्लेन किया जाता है, ताकि आप जो है नोट्स बना लें अपने नोटबुक में और उसको इस वीडियो की हेल्प से समझ लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, अटेंशन क्या होता है? अटेंशन जो होता है वो एक टर्म है जो कि हम किसके लिए यूज़ करते हैं। मतलब अटेंशन जो होता है वो परसेप्चुअल प्रोसेस के लिए यूज़ किया जाने वाला टर्म है। मीन परसेप्चुअल प्रोसेस क्या होता है कि एक सीक्वेंस स्टेप्स होते हैं जो कि हमें क्या होता है एनवायरनमेंट के से स्टार्ट होते हैं। मतलब वहाँ से हमको कुछ ऐसे स्टेप्स मिलते हैं, यानी कि कुछ ऐसे स्टिमुलाइज मिलती हैं जिसको कि हम क्या करते हैं, हमारे जो स्टिमुलस होते हैं उससे वो उस पर एक्ट करते हैं। यानी कि जो अटेंशन होता है उसको एक्ट करना उसके ऊपर, ठीक है, मतलब एक सीरीज़ है, सीक्वेंस है, ठीक है। तो अटेंशन क्या होता है, परसेप्चुअल प्रोसेस के लिए यूज़ किया जाने वाला, यानी कि जो भी स्टिमुलस स्टिमुलाई जो भी उसको मिली है उसके लिए यूज़ किया जाने वाला एक टर्म है, जो कि किसी भी किसी भी टाइम हमारे कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस या अवेयरनेस के लिए कुछ भी इनपुट को सिलेक्ट करता है, ठीक है। आ, मतलब हमारा जो कॉन्शियस है एक्सपीरियंस जो हमने कभी पास में किया है, या फिर जो हम हमारे जो अवेयरनेस है, हमारा जो हमें जो अवेयर करने के लिए वो कुछ ना कुछ इसको सिलेक्ट करता है, ये एक अटेंशन है। और ये जो होता है, ये जो एक डिज़ायर एंड मीन एक पर्पसफुल एंड होता है। मतलब जब तक हम अपने पर्पस में अचीव नहीं, उसको अचीव नहीं कर लेते अपने पर्पस को, अपने एम को, तो वो जो डिज़ायर एम को जब तक हम अचीव करने के लिए किसी भी टॉपिक और जो ऑब्जेक्ट और इवेंट को सुनने और उसको और उस पर एक्ट करने के लिए क्या होता है, कंसंट्रेट करने का एक प्रोसेस है। जब तक कि हम अपने डिज़ायर एंड तक नहीं पहुंच जाते हैं तब तक हम उसमें क्या करते हैं, एक्ट करते हैं ना। तो यही है। फिर है Definition. Definition क्या होती है कि जो इन्होंने बोली है डमविल ने, attention is the concentration of the consciousness upon one object another than upon another. Mean जो अटेंशन जो होता है वन ऑब्जेक्ट के अलावा जो अनदर पर भी कॉन्शियसनेस का एक कंसंट्रेशन है। मतलब कि एक ऑब्जेक्ट पे तो आप कंसंट्रेट कर ही रहे हैं, इसके अलावा जो होता है हमारा जो कॉन्शियसनेस होता है वो क्या करता है, अनदर उस पर भी क्या करता है, कंसंट्रेशन करता है। तो ये क्या है, एक अटेंशन है, ठीक है। ये जो अटेंशन है जिसमें कि हम कंसंट्रेशन एक या एक से ज़्यादा पे कर सकते हैं। उसके बाद हो गया जो डमविल ने बोला था, रोज़ ने बोला कि अटेंशन माइंड के सामने किसी भी ऑब्जेक्ट या थॉट को क्लियरली अचीव करने का एक प्रोसेस है, ठीक है। यानी कि हमारे माइंड के सामने अगर हमारे माइंड में कोई थॉट आ रहा है और कोई ऑब्जेक्ट है या कोई कुछ भी हमारे आगे आ रहा है, तो हमें क्या करना है, उसको अचीव करने के लिए कोई भी एम है तो उसको अचीव करने के लिए जो भी हम करते हैं वही क्या है, अटेंशन है। फिर उसके बाद बोला है मन ने 1953 में इन्होंने ये Definition दी थी कि attention is a set, mean जो अटेंडेंट है, अटेंड है करना एक ऐसा सेट है जिसे कि अंडरस्टैंड करने या उस पर हम अंडरस्टैंड मीन उसको परसीव कैसे हम करते हैं, क्या परसीव कर रहे हैं या फिर हम उसमें क्या बिहेव करने का, क्या उस पर परसीव करके क्या उस पर एक्ट कर रहे हैं। तो अटेंडेंट जो अटेंड करना एक ऐसा सेट है जिसे हम अंडरस्टैंड करने या उस पर एक्टिंग करने का एक ही ऐसा प्रोसेस है। इसके जो है अटेंशन को जो है कंट्रीब्यूट करने के लिए करने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है। यानी कि जो अटेंशन है वो ही क्या करता है, जिसको हम ऑब्जर्व करते हैं और उस पर हम अब एक्ट कर रहे हैं तो उस पर उसके लिए क्या करना होता है, अटेंशन का होना बहुत ज़रूरी है। तो उसको हम इसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं। तो ये बोला गया है मन ने, ठीक है। फिर है type of attention. Type mean classification, type तो मैं आपको बाद में बताऊंगी, तो आप इसको यहाँ पे Classification करके मेंशन करिएगा, मतलब जो कि इन्होंने बोला था रोज़ ने, ठीक है। तो रोज़ के अकॉर्डिंग जो है ये नॉन वॉलिशनल और इनवॉलेंट्री अटेंशन है पहला, दूसरा है वॉलिशनल और इनवॉलिशनल और वॉलेंट्री अटेंशन। तो ज़्यादा आप कंफ्यूज ना होए, बस आप इतना देख लें, इसको छोड़ दें, बस इतना देखें नॉन वॉलिशनल और इनवॉलेंट्री अटेंशन और वॉलिशनल और वॉलेंट्री अटेंशन। तो ये इन्होंने दो तरीके से इसको क्लासीफाई किया है। तो नॉन वॉलिशनल और इनवॉलेंट्री अटेंशन में क्या होता है कि दिस टाइप ऑफ अटेंशन जो होता है बिना will mean बिना इच्छा के हम क्या करते हैं वो अराइज किया जाता है हमारे अंदर से, ठीक है, वो अराइज होता है बिना किसी विल के, ठीक है। हियर we attend मतलब बिना कॉन्शियस इफेक्ट के किसी भी ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट में क्या करते हैं या ऑब्जेक्ट या कंडीशन में हम क्या करते हैं पार्टिसिपेट करते हैं या उसे अटेंड करते हैं। मीन बिना मतलब यहाँ हम क्या कर रहे हैं कोई भी कॉन्शियस बिना किसी कॉन्शियस एफर्ट के, यानी कि हम उसमें कोई एफर्ट नहीं डाल रहे हैं, फिर भी हम क्या कर रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट में या किसी कंडीशन में क्या कर रहे हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उसको अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप मदर का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है ना mother attend toward her crying child, toward her crying child, mean जो मदर है उसकी ओर का ध्यान नहीं था उसका, लेकिन जब मदर ने क्या करा, mother attention toward her cry crying child, माँ का जो ध्यान है रोते हुए अपने बच्चे की ओर को चले जाता है, मतलब उसका ध्यान उसकी ओर अराइज हो गया, अट्रैक्ट हो गई वो, तो ये अटेंशन हुआ ना उसका। फिर दूसरा अगर हम देखें तो attention toward the member of the opposite sex, मतलब कि एक होता है कि अपोजिट सेक्स की ओर को जल्दी से जो होते हैं वो अटेंशन जाता है, मतलब एक ये भी एक अटेंशन है, ठीक है। मीन अपोजिट सेक्स के मेंबर की ओर जो होता है वो अटेंशन होना। और नेक्स्ट हो गया टुवर्ड ब्राइट कलर, यानी कि नेचुरली ये कोई डिम कलर के बीच में अचानक ही कोई ब्राइट कलर हो तो उसकी ओर को ज़्यादा हमारा अटेंशन होता है। तो ये हो गया नॉन वॉलिशनल, यानी कि बिना कोई विल के अचानक से अपना आप ही अराइज हो जाए कोई भी हमारी विल के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसमें जो होता है ये हो गया। अब हम देखते हैं the attention in which the arouse by the instincts is called enforce non volitional attention. तो जो जो ये होते हैं, क्या नाम है, जो अटेंशन है, ये जो अटेंशन है इंस्टिंक्ट्स मीन हो गया कि ये जो होते हैं हमारे फीलिंग से अराइज हो रहे हैं, मतलब उसे अराइज होते हैं हमारे फीलिंग से, उसे एनफोर्स नॉन वॉलिशनल अटेंशन कहते हैं। एनफोर्स नॉन वॉलिशनल अटेंशन इसे कह सकते हैं। मीन जो जो ध्यान इंस्टिंक्ट के द्वारा पैदा किया जाता है उसे नॉन वॉलिशनल अटेंशन कहते हैं। यानी कि जो हमारी फीलिंग्स है, हमारे जो सेंटिमेंट्स है, उससे डेवलप हो रहा है जो अटेंशन, ठीक है, वो है ये। फिर जैसे कि यंग मैन जब, जैसे कि यहाँ पे देखिए आप स्पॉन्टेनियसली जो हो रहा है नॉन वॉलिशनल अटेंशन इसे बोलेंगे, ठीक है। It is the result properly developed sentiment, ये जो हमारे प्रॉपरली डेवलप सेंटिमेंट से हो रहा है उसे बोलेंगे। Toward the object idea and person arouse with the sentiment are form with, ठीक है, ये इससे हो रहा है। यहाँ पे आप देखिए young man when we remark on his sex instinct और क्यूरियोसिटी तो become quite attentive in attentive in his task. Mean अगर कोई यंग मैन है, जब हम उसके बारे में, यानी कि कोई उसके बारे में क्या करेगा, आ, कोई भी अगर रिमार्क कर रहा है, मीन उसके बिहेवियर या उसकी किसी भी सेक्स के बारे में या किसी किसी एक्टिविटी के बारे में रिमार्क करते हैं, तो या उसकी जो क्यूरियोसिटी होती है उस पर रिमार्क करते हैं, तो वो क्या करता है, बिकम क्वाइट हो जाएगा, एकदम से चौकन्ना हो जाएगा, मतलब ठीक है, बिकम क्वाइट अटेंटिव हो जाएगा और उसको वो ध्यान से क्या करेगा, मतलब ये क्या हुआ, उसका अट्रैक्ट हो गया, वो उसका अटेंशन क्या हुआ, वो अपना भी अराइज हो गया अंदर से अचानक ही जब उसने अपना बारे में कुछ सुना रिमार्क, ठीक है। अदर साइड इसको हम बोलते हैं अदर, इसको हम ये भी बोल सकते हैं कि अदर सब, यहाँ पे दूसरा हो गया other sub type of non volitional attention produce by the sentiment is called the spontaneous non volitional attention. जो सब टाइप में आप इसको डाल सकते हैं, स्पॉन्टेनियस नॉन वॉलिशनल अटेंशन इसका सब टाइप हो जाएगा कि जो other sub type of non volitional attention है वो जो जो हमारे सेंटिमेंट से प्रोड्यूस होते हैं <coughs> होते हैं सॉरी, उन्हें स्पॉन्टेनियस और नॉन वॉलिशनल अटेंशन कहते हैं, ठीक है। ये किसी भी पर्सन की जो ऑब्जेक्ट या आइडिया के लिए क्या होता है, प्रॉपरली डेवलप सेंटीमेंट का एक रिजल्ट होता है, ठीक है, जो कि उसके किससे हो रहे हैं, सेंटीमेंट से प्रोड्यूस हो रहे हैं आइडियाज़, ठीक है, जिसके साथ हमारे सेंटीमेंट्स बनते हैं, तो उस ये मतलब फीलिंग से ये हो रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया अटेंशन इसमें, ठीक है। फिर दूसरा हो गया वॉलिशनल और वॉलंटरी अटेंशन। वॉलंटरी अटेंशन का मतलब आप समझ ही रहे हैं कि वॉलंटरी मतलब जब कोई भी एक्सरसाइज will mean जो भी एक्सरसाइज मतलब कोई भी हमने पास में कुछ काम किया है तो उसकी विल है, मतलब हमारी जो कुछ काम करी, करी थी हमने, तो उसकी जो है वॉलिशनल मतलब कि उसको हम रिमाइंड कर रहे हैं, ठीक है। वॉलिशनल मतलब हम उसको उसको क्या कर रहे हैं, रिमेंबर कर रहे हैं, तो वो किया जाता है इसमें, तो ये वॉलिशनल अटेंशन होगा, मतलब हम जानबूझ के उसको क्या कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, मतलब कि हम उसको क्या कर रहे हैं, वॉलिशनल अटेंशन को रिमाइंड कर रहे हैं। Because it demand the conscious effort on your part, it is the last, it is the least automatic and spontaneous like that one one non volitional attention. क्योंकि ये जो हमारा मतलब क्या होता है, मैंने बताया ना आपको कि कोई भी हमने पास में कुछ किया होता है और उसको हम रिमाइंड करते हैं तो वो हो गया वॉलिशनल अटेंशन बन जाता है एक तरीके से हमारा, ठीक है। वॉलेंट्री अटेंशन है वो, हम उसको जानबूझ के कर रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं, अपने को अटेंशन में रख रहे हैं, क्योंकि ये हमारी ओर से कॉन्शियस एफर्ट मतलब कि डिमांड करता है, कॉन्शियस एफर्ट ने उसको किया है, एफर्ट करके उसको रिमाइंड किया है। ये ये जो होता है नॉन वॉलिशनल अटेंशन की तरह कम से कम ऑटोनॉमिक और स्पॉन्टेनियस भी हो सकता है, ठीक है। और ये जो होता है जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए एटोनॉमिक और ये भी हो जाता है जो हम उसको सडनली रिमाइंड करते हैं। अब यहाँ पे आप देखिए Classification ऑफ अटेंशन में अब कंटिन्यू करें तो जो अटेंशन है जो होता है ये paid at time of solving and assign problem of mathematics, मतलब कि ये देखो वॉलंटरी है ना, क्योंकि वॉलंटरी अटेंड कर रहे हैं हम इसको, ठीक है। मतलब कि जैसे कि यहाँ पे क्या होगा, अगर मैथ का कोई क्वेश्चन है तो उसको क्या करना होता है, सॉल्व करना होता है, ठीक है। उसको सॉल्व करने के लिए क्या होगा, अगर जब तक उसमें आप अटेंड नहीं होंगे, अटेंशन नहीं देंगे तो वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाएगी। तो इसलिए क्या होना है, उसको अटेंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैथमेटिक की एक असाइनमेंट, एक प्रॉब्लम कुछ है तो उसको सॉल्व करने करते समय जो जो अटेंशन दिया गया है वो वो है। और दूसरा एग्जाम्पल हम देखें तो कोई एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करते समय भी वॉलिशनल अटेंशन की को भी हम इसको कैटेगरी में रख सकते हैं, ठीक है। इनको ये जो काम हो रहे हैं ये सब वॉलिशनल कैटेगरी में आएँगे, यानी कि वॉलेंट्री में, ठीक है। अब हो गया इसका अगर हम देखें कि जो जो volitional attention in further sub divided into two category, हम इसको दो कैटेगरी में फिर से डिवाइड कर सकते हैं। तो ये मैंने हाईलाइट कर दिया है, ये देखिए इम्प्लिसिट अटेंशन हो गया और एक्सप्लिसिट वॉलिशनल अटेंशन, ये मैंने दो इसके वो कर रहे हैं। जैसे कि इम्प्लिसिट अटेंशन के मामले में जो है अटेंशन लाने के लिए उससे क्या करना होगा, उसे अट्रैक्ट करने के लिए a single act of attention, यानी कि एक सिंगल एक्ट भी करना सफिशिएंट होगा। अगर हमें कोई किसी चीज़ अटेंशन देना है किसी में तो कोई हम अगर हम सिंगल एक्ट करेंगे तो वो क्या होगा, उसको हम आ, क्या कर रहे हैं, नेचुरली उसको अटै वो कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और सिंगल एक्ट की इच्छा से जो मीन मीन मतलब अपने विल से हम उसके लिए क्या कर रहे हैं, अटेंड को उसके जो अट्रैक्शन है, जो उसका अटेंशन है उसको अराइज कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा में हो गया जो जो है एक्सप्लिसिट वाला मैंने बताया था, ये क्या होगा कि जो एक्सप्लिसिट अटेंशन है ये हमें इसी आ, मतलब हमें क्या करता है, इसी इसे मेंटेन रखने के लिए क्या होता है, बार बार विल के एक्ट की नीड होती है, यानी कि हम इसको इसको क्या करते हैं, एक्सप्लिसिट जो अटेंशन होता है वी नीड रिपीटेड। अब हम इसको क्या कर रहे हैं, हमें इसको एक्सप्लिसिट वॉइस को we need repeated act of will to sustain, यानी कि रिपीटेड एक्ट करके हमको उसको सस्टेन रखना होता है अपनी इच्छाओं को, ताकि जो होता है for example here attention is the obtain by the repeated act of will, यानी कि हम बार बार ऐसा रिपीटेड एक्ट करेंगे कि जो जो हमारा अटेंशन है वो बना रहे हैं। हमारा बार बार विल को ऐड करने के लिए जो भी अटेंशन है वो ऑब्टेन होता है, मतलब वो वो एक बना रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई एम लिया है तो आप बार बार उसको रिमाइंड करेंगे तो वो आपका अटेंशन रहेगा कि मुझे उसमें अटेंटिव रहना है, अटेंटिव रहना है आपको, ठीक है। तो ये हो गया दो टाइप के सब टाइप। अब हम देखते हैं characteristics and feature of attention. तो इसमें जो होते हैं, इसको अगर हम देखें तो it involve involve the ability to focus, use of memory mean इसमें जो फोकस करने और मेमोरी का यूज़ करने की एबिलिटी इन्वॉल्व होती है, ठीक है। और it is a mind body set, आप ये भी बोल सकते हैं इसको ability to focus and use of memory, इतना भी सब हेडिंग डाल सकते हैं। और ये दूसरी हेडिंग हो जाएगी it is a mind body set, यानी कि माइंड और बॉडी का ये सेट है। मतलब कि क्या करता है, ऑब्जर्वेशन और पर्पस, जो भी हमना पर परसेप्ट, जो हमारा परसेप्शन होता है, जो जो हम ऑब्जर्व करते हैं, जो हम परसीव करते हैं, उसको ये क्या करता है, क्लियरेंस फैसिलिटेट करता है, यानी कि हमको उसकी एक जो भी है वो उसको एक क्लियर इमेज हमें प्रोवाइड करता है। यही हमारा अटेंशन है। अगर अटेंशन नहीं होगा तो हमको पता नहीं चलेगा कि हम क्या परसीव कर रहे हैं और हमें उसमें क्या एक्ट करना है, ठीक है। और क्या होता है कि ये जो ये जो होता है, यहाँ पे अभी एक चीज़ और रह गई है, ये देखिए यहाँ पे बता दूँ मैं आपको पहले में, it involve the ability to focus and use of memory. ये जो होता है ये यूज़ ऑफ मेमोरी के लिए और फोकस के लिए क्या होता है, रिलेट होता है, मतलब अटेंशन होता है। इसमें ये रहता है अटेंशन में कि फोकस और मेमोरी का यूज़ कर सकते हैं हम, इसमें ये रहेगा कैरेक्टरिस्टिक्स में। और ये रिलेटेड रहता है डायरेक्टली कॉग्निटिव, हमारे कॉग्निटिव प्रोसेस से रिलेटेड रहता है। जैसे cognitive development of the infant, toddler and pre schooler, यानी कि जो इन्फेंट होते हैं, टॉडलर होते हैं, प्री स्कूलर होते हैं, बचपन से ही क्या होता है कि उनको ये अटेंशन का एक प्रोसेस उनके अंदर डेवलपमेंट हो जाता है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट बोलेंगे इसको, कि बच्चों के जो है ब्रेन गेम दिया जाता है जिससे कि उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो, तो उसमें क्या रहता है वो उसको उनको उस गेम के लिए वो अटेंशन रहता है, अटेंड करते हैं, अटेंटिव रहते हैं, अटेंटिव, ठीक है। फिर उसके माइंड बॉडी सेट मैंने बता दिया आपको। Attending a character characterize by the muscle tension and related feeling feeling of effort is attending a characterize. अब यह क्या होता है कि अगर हम किसी में अटेंडेंट रहते हैं, अटेंडेंट रहते हैं मीन एक्टिव हो रहे हैं, तो हमारी जो मसल टेंशन होगी और हमारी जो फीलिंग का हमें पता चलेगा कि हमारा जो एफर्ट है उसमें हमें उसका फील होगा कि हम उसमें कितना एफर्ट कर सक रहे हैं। तो ये भी एक अटेंशन है। जब तक हम अटेंशन नहीं देंगे तो हमें इन सब का भी नॉलेज नहीं होगी। It involve some adjustment in nerve system beside neural adjustment. और इसमें क्या होता है कि जो आ, हमारी जो इसमें न्यूरल एडजस्टमेंट के अलावा जो नर्वस सिस्टम के कुछ एडजस्टमेंट भी इन्वॉल्व रहते हैं। वो तो पक्की बात है कि जब तक कि वो हमें मैसेज नहीं देंगे हमारे स्टिमुलस के लिए, वो करने के लिए, मतलब स्टिमुलेट करने के लिए, तो वो सब नहीं हो सकता। तो इनका भी एडजस्टमेंट रहता है, न्यूरल एडजस्टमेंट इसमें, ठीक है। और क्या होगा कि इसमें क्या होगा, characterize by the increase clearance. ये जो होता है हमको इंक्रीज क्लियरेंस का कैरेक्टरिस्टिक्स होती है इसमें, ठीक है। जब तक हमारे पास हम आ, हमारा जो अटेंशन अगर वो सही नहीं है तो हमको जो होता है क्लियरेंस नहीं मिल पाएगा किसी भी चीज़ का। जैसे कि writing out of detail in whatever is attended to, यानी कि हम जो कर रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक मतलब clearance of bringing out of detail in whatever in attended to mean यह जो इंक्रीज क्लियरेंस है, जो भी किस जो भी कुछ भी इन्वॉल्व है उसमें उसकी डिटेल ये हमें देता है। हम जिसमें भी कुछ काम कर रहे हैं, डिटेल कर, कर रहे हैं, उसका ये डिटेल हमको इमेजेस देगा, हमें उसके बारे में अटेंशन के द्वारा ही हम उसमें उसके बारे में अच्छी से समझ सकते हैं, ठीक है। There are three, three aspect of attention जो कि अकॉर्डिंग टू रूथ ने दी थी 1970 में। इन्होंने बोला था कि तीन, अ, प्रो-, इसमें एस्पेक्ट हैं कि पहला तो है adjustment of the body and its sense organ. ये जो है सेंस ऑर्गन और बॉडी का एक एडजस्टमेंट है, वो नेचुरली है क्योंकि जब बॉडी हमारी एक्ट करेगी, जब उसके सेंस ऑर्गन ठीक से काम कर रहे होंगे तो सेंस ऑर्गन ने जो भी सेंस, अ, परसीव किया उसने उसको ब्रेन को भेजा, ब्रेन, ब्रेन ने बॉडी को भेजा, तो उसमें हमने उस एक्ट किया है ना स्टिमुलस के थ्रू। फिर है क्लियरेंस एंड विविड कॉन्शियसनेस, और ये क्या होता है क्लियरेंस और विविड मतलब हो गया प्रोड्यूसिंग पावरफुल फीलिंग। तो ये उसका एक क्लियर है, हमारे को पावरफुल जो फीलिंग होती है और जो क्लियर इमेजेज होती है वो इसी, इसी का एक, अ, से हमें प्रोवाइड होती है, मतलब अटेंशन है उसमें उसको फैसिलिटेट करता है, ठीक है। टू और क्या होगा सेट टुवर्ड एक्शन, और क्या होता है कि हम अपने एक्शन क्या होता है जो हम, हम सेट कर लेते हैं कि जो भी हमारा गोल होता है उसको परसीव करने के लिए हम उसकी ओर को एक्ट करते हैं। तो ये तो मैंने बस एक कैरेक्टरिस्टिक्स तक आपको बताया था। तो thank you guys for watching this, uh, video and please do like, share, comment and subscribe this channel. And, uh, next video जो होगा वो पार्ट 2 होगा, जिसमें मैं आपको बहुत अच्छी से टाइप्स उसके बताऊंगी और भी उसके आगे के जो टॉपिक हैं वो कवर कर लेंगे। सेकंड पार्ट में ये कंप्लीट हो जाएगा अटेंशन। वीडियो लंबा ना हो करके मैंने इसलिए इसको पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो thank you for watching and subscribe and press bell icon. Okay, good bye, take care.